हेलो एवरीवन, नमस्कार। मुझे देख रहे सभी दर्शकों का मैं Being Official यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम लोग करने वाले हैं ग्यारह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस की शिफ्ट टू में जो आपसे पचास मैथ्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं सीपीओ दो हज़ार उन्नीस के एग्जाम में, वो सारे क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व कराने वाला हूं with proper analysis in English and Hindi. आप इस सीरीज को जरूर करें क्योंकि इस सीरीज से आपको बहुत सारे क्वेश्चन सीजीएल दो हज़ार बीस के एग्जाम में दिखने वाले हैं। Daily fifty previous year question हम लोग सॉल्व करते हैं और डेली टू प्रैक्टिस सेशन चल रहे हैं। अभी आजकल मैं एक ही दे पा रहा हूं और अभी आपको साढ़े सात बजे एक आपको सेशन मिल जाएगा, मे बी एक सेशन आपको साढ़े नौ बजे या दस बजे भी मिल जाए। तो आप लोग कृपया एक बार चैनल की तरफ जरूर देखें, साढ़े नौ दस बजे चैनल में जाके जरूर देखें, क्या पता एक वीडियो और आपको मिल जाए। टारगेट रहेगा हमारा इस सीरीज का कि हम पंद्रह सौ से दो हज़ार क्वेश्चन इस सीरीज में सॉल्व करते हैं, जिसमें हम अठारह, उन्नीस, बीस एसएससी के सभी set C G L, C P O, C H S L के जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं based on latest T C S pattern है, वो सारे क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर सॉल्व कराऊंगा। वीडियो को एंड तक जरूर देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि जो भी वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँ वो आपसे कभी मिस ना हो। मेरा नाम प्रतीक सेठी, मेरा सीजीएल प्री दो हज़ार उन्नीस में fifty out of fifty score था और मेन्स में मेरा एक सौ सत्तानवे पॉइंट पाँच आउट ऑफ दो सौ स्कोर था। दोनों स्कोर मैथ्स के लिखे हुए हैं यहाँ पे। इससे पहले मैं अठारह सेशन कंडक्ट कर चुका हूँ जिसमें आपको सीपीओ दो हज़ार बीस, सीजीएल दो हज़ार उन्नीस और सीपीओ दो हज़ार उन्नीस की तीन शिफ्ट अभी तक करा चुका हूँ। तो अभी आपको आई बटन पे प्लेलिस्ट का लिंक दिख जाएगा, प्लेलिस्ट अभी आपको आई बटन पर दिख जाएगी। और इससे पहले मैं कुछ चैप्टर करा चुका हूँ, time and work, pipe and cistern, work and wages, ratio and proportion, mixture and alligation, age, time, speed and distance, train, boat and stream. तो आप चैनल पे एक बार जरूर विजिट करें। जो सीरियस एस्पिरेंट है वो एक बार कंटेंट से जरूर गो थ्रू हो, जिसमें आपको hundred percent up to date content दिया है with proper previous year question दो हज़ार उन्नीस तक के, और आने वाले टाइम में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित हो सकते हैं वो सारे क्वेश्चन आपको कराए गए हैं। चैप्टर की प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। और इससे पहले कि मैं क्लास शुरू करूं, मैं कुछ बता देता हूं अपने बारे में। हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको हमारे सभी तरह के लिंक मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें ताकि जो भी मैं यहाँ पर पढ़ाता हूँ उसके नोट्स की पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर डाल देता हूँ, जो क्लास कंडक्ट करता हूँ उसका लिंक डाल देता हूँ, जो भी कमीशन की तरफ से हमें नोटिफिकेशन वगैरह मिलती रहती है और पीडीएफ फॉर्म में एज it is आप तक पहुंच जाती है। फेसबुक पर पीडीएफ नहीं डाल सकते, इसलिए मैं फेसबुक पे लिंक जनरेट कर देता हूं ताकि आप कमीशन या गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाके खुद विजिट करके आप लोग पढ़ सकें। यूट्यूब चैनल आप लोग सब्सक्राइब कर दें ताकि जो फ्री मैथमेटिक्स कोर्स है उसका आप आनंद उठा सके, जिसमें आपको proper up to date content दिया और उसको हम ट्राई करेंगे कि सीजीएल टू थाउजेंड ट्वेंटी के मेन से पहले खत्म कर दें। मैथमेटिक्स कोर्स को आपके लिए फ्री प्रैक्टिस सेशन भी चलाया जा रहा है, जिससे कि आपको सीजीएल, सीएचएसएल और सीपीओ की प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाया करेगी। और एमटीएस टू थाउजेंड ट्वेंटी और C G D constable G D two thousand twenty one की जो प्रिपरेशन कर रहा हूँ, हमारी बेसिक बेसिक की वीडियो देख लें, आपका काम बन जाएगा। और इंक्वायरी के लिए आप हमारी ईमेल आईडी पर मेल भी कर सकते हैं अगर किसी को कुछ पूछना हो। और व्हाट्सएप पे आप लोग अपने डाउट वगैरह मुझसे पूछ सकते हैं। पेपर का बिल्कुल पीक टाइम आपके पास आ चुका है, तो आप लोग अपना टाइम ज़्यादा ना वेस्ट करें और अपना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई पर ध्यान दें, मैं यही कहना चाहूँगा आपको। और चलिए आज की क्लास हम लोग शुरू कर लेते हैं। ये प्लस का साइन नीचे है, ठीक है, ये प्लस का साइन नीचे है। तो क्वेश्चन में बोला है क्या x और y real number है, then the least possible value. आपने देखा क्या कि आपको इक्वेशन दे दी four x minus two square plus y minus three square plus minus sorry minus two x minus three का होल स्क्वायर। पहली बात तो हमें देखना है क्या, हमें देखना है कि दो वैल्यू चाहिए, हमें दो वैल्यू चाहिए, किस किस की, हमें एक वैल्यू x की चाहिए और एक वैल्यू y की चाहिए, जिससे मैं इसकी लीस्ट पॉसिबल वैल्यू बता सकूं। आपने देखा क्या कि y तो एक ही जगह है और x है दो जगह, तो y का तो मैं पता कर सकता हूं सीधा सीधा कि अगर लीस्ट पॉसिबल वैल्यू निकालनी है इस इक्वेशन की तो आप y minus three को जीरो पुट कर दो। y minus three को जीरो पुट करने का मतलब क्या होगा कि y की वैल्यू तीन आ गई। अब मैं ये बात बोलूँ क्या कि x minus two को भी जीरो पुट करो और x minus three को भी जीरो पुट करो, यहां से आपकी x की वैल्यू दो आ गई, यहां पे आप, आपकी x की वैल्यू तीन आ गई। ये चीज पॉसिबल नहीं है क्योंकि x की वैल्यू एक हो सकती है, एक से ज्यादा नहीं हो सकती। कोई भी एक चीज है उसकी वैल्यू हमेशा एक ही आपके सामने आएगी, तो आपको x की भी एक वैल्यू देखनी है, y की भी एक वैल्यू देखनी है। आपने देखा कि y की वैल्यू तो मैं, आपने देखा y तो एक ही जगह है, तो यहां से तो सिंपल ही पता चल रहा है क्या कि y minus तीन आपको जीरो पुट करना है, तो y की वैल्यू तो आपके पास तीन आ गई। अगर y की वैल्यू आप तीन पुट करते हो तो आप देखते हो कि आपकी लीस्ट पॉसिबल वैल्यू आ जाएगी इस इक्वेशन की। आपने y को तीन पुट किया तो आपके पास बचा क्या फोर एक्स माइनस टू का square minus two x minus three, क्योंकि ये बीच वाला तो आपका जीरो हो गया। फिर आपने एक चीज देखी क्या कि अब मैं x की कौन सी वैल्यू देखूं, x का क्या मान देखूं मैं कि मेरा जो लीस्ट पॉसिबल वैल्यू आ जाए। आपको पता है कि x minus two का होल स्क्वायर क्या होता है, x square plus four minus four x और x minus three x square plus nine minus six x. अब आपने इसको फर्दर सॉल्व किया तो आपने यहाँ से देखा कि मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे four x square plus sixteen minus sixteen x और माइनस टू एक्स स्क्वायर और फिर माइनस एटीन और प्लस ट्वेल्व एक्स। अब मैं इसको आगे सॉल्व कर लेता हूँ। आपने देखा टू एक्स स्क्वायर बचा, माइनस टू बचा और माइनस फोर एक्स बचा। आप यहाँ पे एक काम कर सकते हैं क्या, आपने देखा एक चीज, आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आपको पता है क्या कि अगर आपको मिनिमम या मैक्सिमम वैल्यू निकालने होते हैं तो आप इक्वेशन का क्या ले लेते हैं, डेरिवेटिव। आपने देखा कि फंक्शन क्या है यहाँ पे एक्स है, तो आपने एक्स डेरिवेटिव ले लिया। तो आपने देखा कि डेरिवेटिव करके आपका आया क्या, आपको पता है टू एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है फोर एक्स, क्योंकि आपने जो पावर होती है वो आगे मल्टीप्लाई हो जाती है और एक पावर छोटी, आपने देखा पावर दो है तो आपने मल्टीप्लाई कर दिया दो से दो दूनी चार और पावर एक छोटी हो जाएगी तो एक्स स्क्वायर की पावर क्या हो जाएगी एक्स। फिर आपने देखा इसकी पावर एक, चार से मल्टीप्लाई करोगे तो चार ही आएगा और x की पावर एक छोटी मतलब x की पावर जीरो कितना वन हो गया आपके पास। तो आपने देखा x की वैल्यू वन आ गई, मतलब x की वैल्यू अगर मैं वन पुट करूं, आपने देखा y की वैल्यू तो तीन पुट करनी है, आपने देखा x की वैल्यू अगर मैं वन पुट करूं तब मेरा लीस्ट पॉसिबल वैल्यू आ जाएगा इस इक्वेशन का, पुट कर लो। आपने देखा कि x की वैल्यू आपको वन पुट करनी है, आपने वन पुट करी। फिर आपने y की वैल्यू तो आपको पता ही है तीन पुट करनी है क्योंकि y minus three equal to zero आपने रखा है, और फिर Two one minus three whole square. ठीक है, अब आपने देखा ये तो हो गया चार और यहाँ पे तो जीरो आ रहा है और यहाँ पे कितना हो जाएगा माइनस दो का स्क्वायर कितना चार आठ, तो आपने देखा चार माइनस आठ आ जाएगा जिसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस चार, तो माइनस चार is the correct answer. ये वाला आंसर जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन में बोला है क्या मैंने certain number is divided by, मान लीजिए कोई नंबर है उसको अगर मैं डिवाइड करता हूँ सिक्सटी फाइव से तो रिमाइंडर आ जाता है कितना फिफ्टी सिक्स। आपने मान लिया क्या, आपने मान लिया कि sixty five x plus fifty six number है फिफ्टी सिक्स, आपने देखा रिमाइंडर, आपने देखा क्वोशंट मैंने कितना मान लिया, आपने देखा क्वोशंट एक्स मान लिया और जो डिवाइजर है वो कितना, तो आपका डिविडेंड आ गया। आपने देखा कि कुछ नंबर ऐसा होगा जिसमें एक्स की कुछ वैल्यू होगी और वो पैंसठ एक्स प्लस फिफ्टी सिक्स होगा, तो एक्स की कुछ वैल्यू एक्स जो है हमने क्या मान लिया क्वोशंट, और ये डिवाइजर मान लिया और ये रिमाइंडर। अभी बोला है क्या कि इस सेम नंबर को, मतलब ये जो नंबर आपने बनाया इसको डिवाइड करो तेरह से, आपने देखा तेरह से पैंसठ एक्स जो है पूरा पूरा कट जाएगा। फिर आपने देखा छप्पन, छप्पन जो है बावन और चार का जोड़ा जो कि बावन एग्जैक्टली जाता है तेरह पे, आपको पता है तेरह चौक बावन होता है, तो आपने देखा रिमाइंडर कितना आ गया चार। वास्तव में आपका रिमाइंडर कितना आ गया चार, मतलब एक्स की वैल्यू आपके पास कितनी आ चुकी है चार। आप यहाँ पे वाई मान लेना क्योंकि एक्स तो इक्वेशन में ही दिया है। तो आपने देखा कि पांच इंटू चार बीस माइनस दो अठारह, तो तीन रूट दो is your correct answer. अब ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन बोला पर्सन टेक, देखो टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस में मैंने आपको एक क्वेश्चन कराया है। क्वेश्चन में बोला है person takes चालीस minutes more than usual time when he covers distance इतने की स्पीड पे। आपने देखा पहली बात तो टाइम कितना लगेगा, टाइम जो होता है क्या होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो आपने देखा डिस्टेंस इतना स्पीड इतनी, तो आपने देखा चार घंटे लगे। आपने देखा क्या कि चार घंटे लगे और चालीस मिनट ज़्यादा लग रहे हैं, मतलब यूजुअल टाइम जो है ना उससे चालीस मिनट ज़्यादा लग रहे हैं अगर वो बीस किलोमीटर पाँच किलोमीटर पर आवर पे जाए। तो आपने देखा कि यार चार घंटे का मतलब कितना हो गया, चार घंटे का मतलब हो गया दो सौ चालीस मिनट। इसमें आपने देखा कि चालीस मिनट ज़्यादा लगे तो टोटल टाइम लगता कितना, मतलब यूजुअल जो टाइम है वो कितना लगता है दो सौ मिनट। फिर आपने देखा when he covers, if he covers the same distance at इतना ही takes x minute less less than usual time, what is the value of x। आपने देखा कि वही डिस्टेंस है, अब की बार डिस्टेंस कितना बीस किलोमीटर, स्पीड अब की बार आठ हो गई, और आपने देखा टाइम कितने में आता है आर में आता है, तो आपने इसको क्या किया मिनट में चेंज किया। आपने मिनट में चेंज किया तो आपने देखा दो पाँच और फिर यहाँ तीस, तो आप देखा आपने डेढ़ सौ मिनट में पहुंच गया, डेढ़ सौ मिनट में पहुंच गया, यूजुअल टाइम है दो सौ मिनट, तो आपने देखा कितने टाइम कम में पहुंचा, मतलब कितना टाइम कम लगा पचास मिनट कम लगे। ठीक है, आसान क्वेश्चन है। अब ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन में बोला है कि ट्रायंगल ए बी सी है, आपने बना दी ट्रायंगल ए बी सी, ठीक है, उसमें आपको बोला गया है क्या, उसमें आपको बोला है कि साइड भी देख लेते हैं पहले तो, साइड जो है वो कितनी है, ए बी बारह है, बी सी आठ है और ए सी कितनी दस। क्वेश्चन बोला सर्कल इंस्क्राइब्ड, इंस्क्राइब्ड है मतलब सर्कल अंदर है, जो इसकी लाइंस ट्रायंगल की लाइन को टच कर रहा है, ए बी को टच कर रहा है डी पे और बी सी को ई पे और एफ पे। आपसे पूछा है डिफरेंस बिटवीन ए डी, आपने क्या किया ए डी को ए मान लिया और C E, C E को आपने बी मान लिया। तो आपने देखा अगर ये ए, तो ये आपको पता चल गई कितनी हो गई बारह माइनस ए। आपने देखा अगर ए डी ए है और टोटल ए बी जो है बारह है तो बी डी कितनी हो जाएगी बारह माइनस ए। अब आपको पता है कि एक्सटर्नल पॉइंट से टेंजेंट अगर ड्रॉ कर रहे हैं हम सर्कल के दो पॉइंट पे, तो दोनों टेंजेंट की लेंथ इक्वल होगी, मतलब बी डी जो होगा वो बी ई के इक्वल हो जाएगा, मतलब इसकी लेंथ कितनी हो गई बारह माइनस ए। अब आपने देखा टोटल है आठ, जिसमें से बारह माइनस ये हो गई तो बची कितनी, आपने देखा आठ में से बारह माइनस ए गया तो आपने देखा कितना हो जाएगा, आपने देखा कि ए माइनस चार हो जाएगा, मतलब ये जो चीज़ है ये कितनी आ जाएगी ए माइनस चार। फिर आपने देखा इसी चीज़ को हमने बी माना तो बी ए माइनस चार, तो ए माइनस बी की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई चार सेंटीमीटर। ए आपने किसको माना ए डी को, और बी किसको माना सी ई को, तो A D minus C E का जो डिफरेंस आ गया, या ए डी और सी ई का जो डिफरेंस आ गया, A D minus C E की वैल्यू जो आई वो आपके पास कितनी आ गई चार सेंटीमीटर आपके पास वैल्यू आ चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन में बोला देखो ये क्वेश्चन सेम सी जी एल में आया, तो मैं हर बार बोलता हूँ, बार बार बोलूंगा कि सी पी ओ के सेशन को हल्के में मत लेना। ये क्वेश्चन सी जी एल में भी आपसे पूछा था। देखो मैं अभी इसका एक दूसरा मेथड बताता हूँ आपको कि इस मेथड को हम लोग करने कैसे वाले हैं, मतलब इस क्वेश्चन को हम लोग करने कैसे वाले हैं। एक तरीका तो मैंने पहले बता दिया था आपको, एक और तरीका बताता हूँ। आपने देखा कि ये दो सेंटर मान लो, ठीक है, ये दो सेंटर है। फिर आपने देखा कि एक की रेडियस ये और एक की रेडियस थोड़ा उल्टा बन गई, ठीक है, तो ड्राइंग से मेरा थोड़ा कंपैरिजन कर, मतलब वो कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना मेरी ड्राइंग से थोड़ा। तो आपसे पूछा length of common chord, length of common chord पहली बात तो आपको पता चलना चाहिए कॉमन कॉर्ड है कितनी ये। तो आपने देखा मान लो इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, इसको सी मान लो और इसको डी मान लो और इसको ई मान लो। तो आपने देखा ए बी की वैल्यू आपको पता है एक रेडियस पाँच है, एक तीन है, और आपको डिस्टेंस बिटवीन सेंटर दिया हुआ है कितना, इतना छः, ठीक है। अब दो तरीके हैं इसको सॉल्व करने के। एक तरीका क्या है, एक तरीका तो ये है कि आप इसको क्या करो, यहाँ पे x मानोगे तो ये सिक्स माइनस एक्स हो जाएगा और ए ई का स्क्वायर इधर से कितना आ जाएगा तीन का square minus six minus x का होल स्क्वायर, और इधर से कितना आ जाएगा ए डी का स्क्वायर इक्वल टू पाँच square minus x square, x की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो फिर आप ए डी ए ई की वैल्यू, सॉरी ए ई का स्क्वायर, ए ई का जो पिछली बार जो तरीका किया था उससे आपका ए ई का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। फिर ए ई की वैल्यू आएगी, ए डी की वैल्यू क्या हो जाएगी आपको पता है, ए डी की जो वैल्यू होगी वो टू ए ई हो जाएगी, ठीक है। एक तरीका तो ये। दूसरा तरीका मैं बताता हूँ, आप देखो, आपने देखा area of triangle A B C और area of triangle A B C, आपको पता है दोनों ट्रायंगल ए बी सी हैं तो एरिया भी इक्वल होगा। आपने देखा एक एरिया तो क्या हो जाएगा हाफ बेस, बेस कितना है छः और हाइट कितनी ए ई, और दूसरा एरिया क्या हो जाएगा, दूसरा एरिया आप हीरोन फॉर्मूला से निकालें, मतलब ए बी सी का अगर आपको एरिया निकालना है, ट्रायंगल ए बी सी का अगर आपको एरिया निकालना है और आपको तीनों साइड पता है तो आप हीरोन फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। आपने देखा सेमी पैरामीटर कितना हो जाएगा पाँच और तीन और छः, तो आपने देखा पाँच तीन आठ और छः चौदह, तो सेमी पैरामीटर कितना आ गया आपके पास, सात आ गया। अब एरिया कितना आ जाएगा, आपने देखा S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। तो आपने देखा सात दूनी चौदह और तो कितना आ गया आपके पास, दो अंडर रूट चौदह आ गया आपके पास, ठीक है, दो अंडर रूट चौदह आ गया। अब आप इसको सॉल्व कर लिया, आपने देखा एरिया आपने कितना निकाल लिया, दो अंडर रूट चौदह निकाल लिया आपने। आपने देखा कि ए ई की वैल्यू आपके पास कितनी हो गई, ए ई की जो वैल्यू हो गई वो कितनी हो गई, दो बाई तीन अंडर रूट चौदह। अब आपसे ए डी की पूछी है, ए डी की जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, दो गुनी ऑफ ए ई। तो आपने देखा चार बाई तीन अंडर रूट चौदह is the correct answer. ये वाला तरीका जो है ज़्यादा आसान है, तो आप इस तरीके से करना। क्वेश्चन बोला trader buys an article at eighty percent. आपने देखा मार्क प्राइस कितना, इतना, ठीक है। आपने क्या किया, मार्क प्राइस इतना मान लिया। अब देखा आपने ट्रेडर ने जो खरीदा वो कितने का खरीदा, आपने देखा ट्रेडर ने जो है एट्टी परसेंट पे खरीदा, मतलब एट्टी रुपीज का खरीदा, और बेचा उसको कितने पे, मार्क प्राइस के टेन परसेंट डिस्काउंट पे। तो आपने देखा सौ पे टेन परसेंट डिस्काउंट देते मतलब नब्बे पे बेच रहा है। तो आपने देखा परसेंटेज कितनी आ जाएगी प्रॉफिट की, दस, तो प्रॉफिट आ गया कॉस्ट प्राइस बाय हंड्रेड। तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो साढ़े बारह percent is the correct answer. Question में बोला था average weight of boy, the average weight of girl, और पूरी क्लास में जिसमें बॉयज और गर्ल्स दोनों हैं उनका एवरेज वेट दे दिया। आपसे पूछा percentage of the number of boys in the class, ठीक है। तो देखा आपने क्या, बॉयज और गर्ल्स एलिगेशन लगाओ। आपने देखा बॉयज का एवरेज वेट कितना है, sixty nine point three K G. आपने देखा गर्ल्स का एवरेज वेट कितना है, fifty nine point four K G. और आपने देखा क्लास का एवरेज वेट कितना है जिसमें बॉयज और गर्ल्स दोनों है। तो आपने देखा क्लास का जो एवरेज वेट है वो कितना है, सिक्सटी थ्री पॉइंट एट। तो आपने एलिगेशन लगाया, एलिगेशन लगाया तो आप यहाँ पर देखेंगे एक चीज़ क्या कि मैं पहले तो माइनस करना शुरू करता हूँ। मैंने यहाँ पे माइनस किया तो यहाँ से वैल्यू कितनी आ गई चार पॉइंट चार, और यहाँ से वैल्यू कितनी आ जाएगी पाँच पॉइंट पाँच। अगर मैं इसको एक पॉइंट एक पे काटूँ तो आपको पता चल गया कितना हो गया चार रेशो पाँच। आपसे पूछा है बॉयज़ का परसेंटेज बताना है। आपने देखा बॉयज़ कितने, इतने, नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने क्लास में, चार और पाँच, बॉयज़ और गर्ल्स को जोड़ के आ जाएगा इंटू हंड्रेड परसेंट। तो आपने देखा चार बाय नौ मतलब चार सौ बाय नौ परसेंट, और चार सौ बाय नौ किसको बोलते हैं आपको पता है, चार सौ बाय नौ बोलते हैं चौवालीस सही चार बटे नौ को। अब ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन बोला है क्या tan theta की आपको वैल्यू दे दी कितनी, बीस और इक्कीस। अब आपको पता है ये परपेंडिकुलर ये बेस, तो आपको पता है हाइपोटेन्यूज कितना हो जाएगा, आपको पता है हाइपोटेन्यूज होगा उनतीस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको एक चीज बड़े आराम से पता होगी क्या कि बीस, इक्कीस और उनतीस का जो होता है ट्रिपलेट होता है, ठीक है। अब आप इसमें पुट करें, ये क्वेश्चन भी सी जी एल में पूछा गया है आपसे, बताइए ये क्वेश्चन भी आपका सी जी एल में आया हुआ है, ठीक है। तो आपने देखा सी जी एल नाइनटीन में, सॉरी सी जी एल में तो आया ही आया, सी जी एल नाइनटीन में आया, ठीक है, जिसमें हम थोड़ा उलझ गए थे, आपको याद होगा प्रैक्टिस सेशन जो शुरू से फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करें, आपने देखा ऊपर कितना आ गया उनतीस प्लस बीस प्लस ट्वेंटी वन, तो कितना हो गया, ऊपर तो हो गया सत्तर बाई उनतीस, तो उनतीस से उनतीस तो जाना ही है। फिर आपने देखा उनतीस में इक्कीस जोड़ूँ अगर मैं और माइनस बीस करूँ तो कितना आ जाएगा, पचास माइनस, तो आपने देखा सात रेशो तीन is the correct answer, पचास माइनस बीस इक्वल टू तीस हो जाएगा। अब ये देखा आपने, ये क्वेश्चन तो बहुत कर चुके हैं हम लोग, आप ना खुद से करना अब ये, ठीक है, आसान क्वेश्चन है। इसकी वैल्यू जो है सबको पता है कितनी हो जाती है, दो बटे तीन हो जाती है, क्योंकि आपको पता है क्या लिखा हुआ है, दो सौ बाई तीन परसेंट, तो आप इसको देखोगे कि ये दो बाई तीन लिखा है, तो आपने देखा ए जो है दो बटे पाँच काम कितने टाइम में कर देता है, बारह टाइम में, तो पूरा काम कितने टाइम में कर देगा, आपने देखा दो बटे पाँच काम हो रहा है बारह दिन में, तो आपने देखा एक की वैल्यू अगर मैं निकालूँ तो टोटल वैल्यू आ जाएगी जो कि कितना आती है, तीस आ जाएगी। तो ए काम करेगा तो तीस दिन में कर देगा, बी अगर काम करेगा तो चौबीस दिन में कर देगा। आपने देखा एल सी एम कितना आ गया, एक सौ बीस, चार और पाँच मंडे वर्क। आपने देखा they work together for ten days, आपने देखा एक दिन में नौ काम कर लेते हैं तो दस दिन में कितना कर लेंगे, नब्बे काम कर लेंगे, तीस काम बचा, ये रिमेनिंग वर्क आ गया, इसको करना किसका, बी को अकेले को, तो आपने देखा बी अकेला कितने टाइम में रिमेनिंग वर्क कर देगा, छह दिन में। ठीक है, तो आसान क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये वाला क्वेश्चन है, देखो इस क्वेश्चन को करने के ना बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे मतलब बहुत सारे, पर मैं प्रेफर क्या करता हूँ, आपको क्या दिया है, आपको दिया है कि C I of second year, मतलब compound interest of second year, मतलब दूसरे साल का आपको कंपाउंड इंटरेस्ट दिया है और आपको तीसरे साल का कंपाउंड इंटरेस्ट दिया है। तो आप एक चीज़ देखें क्या यार, ये ना जो है ना मेरे हिसाब से देखो क्या लिखा हुआ है, आप अगर इसको पढ़ने पे आए तो आप देख सकते हैं इसको कि ये तीन सौ मतलब तीन हज़ार प्लस तीन सौ कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। और अगर मैं इस पे देखूं ये चीज़ तीन हज़ार, और आपको पता है थर्ड लाइन में जो होती है तीन बनते हैं, मतलब थर्ड लाइन में तीन आते हैं ऐसे ऐसे, और इसका दुगना हो जाता है यहाँ पे। तो आपने देखा छह सौ और फिर तीस। अब आपने देखा तीन हज़ार तीन हज़ार, यहाँ पे दो गुना और यहाँ पे सीधा दस परसेंट। तो आपने देखा ये इसका कितना है, आपने देखा ये इसका दस परसेंट है। तो आपको यहाँ से पता चल जाना चाहिए कि रेट आपका कितना आ गया दस परसेंट। अब पहली लाइन में क्या हुआ होगा, पहली लाइन में एक ही जगह पे आता है, तो आपको पता है एक ही जगह पे आता है, तो ये तीनों सेम होते हैं। तो आपने देखा कि ये कितना आ गया, तीन हज़ार आ गया। अब आपको कंपाउंड इंटरेस्ट पहले साल का भी पता चल गया कितना हो गया, तीन हज़ार। अब तीन हज़ार जो है वो दस परसेंट था किसका, प्रिंसिपल का। तो आपने देखा कि कौन सी ऐसी वैल्यू है जिसका दस परसेंट तीन हज़ार हो जाए, तो आपको पता है तीस हज़ार एक ऐसी वैल्यू है जिसका दस परसेंट जो है वो कितना हो जाएगा, तीन हज़ार। या फिर किसी को डाउट हो तो आप ऐसे कर लेना कि P equal to P into दस परसेंट इक्वल टू तीन हज़ार। तो आप इसको सॉल्व करोगे तो प्रिंसिपल की जो वैल्यू आपके पास तीस हज़ार आ जाएगी, ठीक है। अभी आपसे पूछा what is the amount, amount पूछी है ढाई साल के बाद। तो आपने देखा क्या कि पहले साल का ब्याज कितना इतना, दूसरे साल का ब्याज कितना इतना, और तीसरे साल का जो ब्याज है ना, तीसरे साल का जो ब्याज है वो पूरे साल का नहीं है, वो आधे साल का है। तो आप इसको भी आधा आधा कर दो, आप इसको भी क्या करो, आधा आधा कर दो। तो आपने देखा यहाँ से कितना आ गया, यहाँ से आ गया सिक्स थ्री जीरो जीरो, और फिर यहाँ से अगर मैं देखूँ तो अठारह सौ पंद्रह आ गया, ठीक है। तो आपने देखा पंद्रह एक और इक्यासी तो आपने देखा इक्यासी पंद्रह जो है ब्याज आ गया, कंपाउंड इंटरेस्ट ढाई साल का आपसे अमाउंट पूछा तो कितना हो जाएगा अड़तीस एक एक पाँच। तो इससे शॉर्ट तरीका नहीं हो सकता, इससे शॉर्ट तरीका नहीं हो सकता। देखो दूसरा तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ जब भी सेकंड ईयर थर्ड ईयर का कंपाउंड इंटरेस्ट दिया जाए तो अब रेट निकालने का तरीका क्या है कि आपने देखा इनिशियल वैल्यू फाइनल वैल्यू दोनों का डिफरेंस, दोनों का डिफरेंस कितना आ गया तीन सौ तीस आ गया। बाय इनिशियल वैल्यू अगर आप करेंगे, मतलब अगर आप दोनों साल का जो कंपाउंड इंटरेस्ट है, मतलब compound interest of third year minus compound interest of second year upon compound interest of second year into hundred अगर आप करते हैं तो आपका रेट आ जाएगा। और सेम इसी तरह आता है क्या, amount of N year minus amount of या आफ्टर भी बोल सकते हैं एन माइनस वन ईयर, ठीक है। और नीचे क्या होता है amount after N minus one year into hundred करते हैं तब भी आपका रेट परसेंटेज आ चुका है, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है, आ सकता है। तो आपने देखा दो चीज। अब एक और चीज होती है क्या कि compound interest of two years. अब आप समझे एक चीज क्या कि सेकंड ईयर का अगर मैं कंपाउंड इंटरेस्ट की बात करूं तो आप देखोगे उसमें क्या बात हुई कि जो दूसरे साल का कंपाउंड इंटरेस्ट है, और अगर मैं बात करूं दो साल के कंपाउंड इंटरेस्ट की, इसमें क्या हुआ, इसमें आप देखोगे कि कंपाउंड इंटरेस्ट दो साल का, जिसमें पहले साल का भी कंपाउंड इंटरेस्ट है और दूसरे साल का भी है। और अगर मैं बात करूं compound interest of three year, तो इसमें पहले साल का, दूसरे साल का, तीसरे साल का, तीनों का कंपाउंड इंटरेस्ट है। इन दोनों को माइनस करके डिवाइड अगर आप compound interest of two year से करेंगे तो आपका रेट कभी नहीं आएगा, ठीक है। तो जब कंपाउंड इंटरेस्ट कराऊंगा तब मैं आपको ये सारी चीजें बहुत एलेबोरेटली बता दूंगा। अब ये क्वेश्चन मैंने रेशियो एंड प्रोपोर्शन में आपको कराया था। आपने देखा ए बी सी को पैसा डिस्ट्रीब्यूट कितने में हुआ, इस रेशियो में हुआ। फिर आपने देखा ए ने सी को पाँच सौ दे दिया अपने शेयर में से, और फिर रेशो क्या बनता है, फिर रेशो बनता है इतना। अब आपने देखा क्या कि पहले जो पैसा था ना, मतलब पहले जो रेशो में था नौ रेशो छह रेशो ग्यारह में, उसके बाद जब चेंज हुआ चार रेशो तीन रेशो छह में, तो आपने देखा ए और सी में परिवर्तन हुआ क्या कि ए ने जितना पैसा ए के पास था उसका पांच सौ रुपए सी को दे दिया, तो ए ने दिए सी ने लिए, तो बी ने तो ना दिए ना लिए, मतलब बी का जो रेशो का ये है ना वर्ड, ये इक्वल होना चाहिए। तो आपने देखा दो से मल्टीप्लाई करो, आपने देखा इनिशियल कितना था नौ रेशो छह रेशो ग्यारह, फाइनली कितना हो गया आठ रेशो छह रेशो बारह। तो अब आपने देखा बी ने इनिशियली और फाइनली वैल्यू सेम है रेशो की, मैं बी ने ना लिया ना दिया, तो आपने देखा कि नौ था ए के पास, रह गया कितना आठ, और ग्यारह था इसके पास, रह गया कितना बारह। मतलब आपने देखा कि इसने एक अपना दे दिया और इसने एक वही ले लिया, तो आपने देखा एक की वैल्यू आपको दी हुई है कितनी, पाँच सौ रुपये। अभी आपसे पूछा गया, आपसे पूछा what is the sum of share of B and C in the beginning, मतलब आपसे B और C, B और C beginning में कितने थे जोड़ लो सत्रह, तो सत्रह की वैल्यू पूछी है, सत्रह इंटू पाँच सौ कितना हो जाएगा, तो आपने देखा ये हो जाएगा पचासी सौ, एट्टी फाइव हंड्रेड, ठीक है।
अब ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन में आपको रेशियो ऑफ रेडियस दी है, हाइट दी है सिलेंडर की, तो आपको पता है। तो आपने देखा कि पाई आर स्क्वायर, तो आर देखा आपने रेडियस का रेशियो जो है वो टू एक्स मान लो, टू एक्स का स्क्वायर इंटू थ्री एक्स, और ये हो गया वॉल्यूम, और वॉल्यूम की आपको वैल्यू दे रखी है कितनी, दो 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 सौ दो पॉइंट एक दो पाँच, ठीक है। अभी टोटल सरफेस एरिया निकाल लेना। टोटल सरफेस एरिया का क्या फॉर्मूला होता है आप सबको पता है, two pi r r plus h. आपकी यहाँ से एक्स की वैल्यू आएगी, एक्स की वैल्यू से आप एच भी बता सकते हो, आर भी बता सकते हो, खुद से कर लेना है क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन में बोला है क्या कर्व सरफेस एरिया दे दिया आपको। कर्व सरफेस एरिया माने pi r l, pi r की एल की वैल्यू आपको दे दी कितनी, इतनी। तो आपने देखा आर एल की वैल्यू आपको एक सौ छप्पन दी है, जिसमें से आर की जो वैल्यू है आपको बारह बोली है, तो एल की जो वैल्यू आ गई आपके पास कितनी आ गई, तेरह। अब आपने देखा रेडियस है बारह, स्लैंट हाइट है तेरह, तो आपके पास हाइट कितनी आ गई आपको पता, पाँच बारह तेरह का ट्रिपलेट होता है, और रेडियस हाइट और स्लैंट हाइट जो होती है आपस में क्या राइट एंगल ट्रायंगल बनाती है, किसमें, कोन में। तो आपने देखा वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है, one by three pi r कितना, आर आपने देखा बारह बारह, और एच कितना आपने देखा, एच कितना हो गया पाँच हो गया। तो आपने देखा कि आप इसको पाई रहने दें, तो आपने देखा ये चार, तो ये कितना हो गया बारह पंजे साठ और चौबीस, और चौबीस अगर अड़तालीस और अड़तालीस तो फाइव टू एट, एक सेकेंड, आपने देखा ओहो इसको सॉल्व नहीं करना, तो आपने देखा पाई और फोर्टी एट पंजे दो सौ चालीस, तो दो सौ चालीस pi is the correct answer. अब ये वाला क्वेश्चन आ गया। पहली बात तो आप इसको सॉल्व करें, आपने दोनों साइड स्क्वायर किया तो आपने देखा x plus one by x plus two under root x into one by under root x, तो under root x under root x गया, तो आपने देखा x plus one by x plus two equal to nine लिखा है, तो x plus one by x की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, सात आ गई। अब आपने देखा यहाँ ना स्क्वायर लिखा हुआ है, तो कर दो आप square, x square plus one by x square की वैल्यू जो आ गई वो फोर्टी नाइन माइनस दो, जिसको क्या बोलेंगे आप लोग, सैंतालीस बोलेंगे। फिर आपने देखा कि अगर मैं इसको आगे सॉल्व करता हूँ, मतलब x की पावर चार, ये कितना लिखा हुआ है फोर्टी सेवन। अब आप इसको और सॉल्व कर दो, आपने देखा x की पावर चार minus forty seven x square, और इधर कितना आ गया आपके पास माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। आपने देखा x की पावर चार minus forty seven x square equal to कितना हो जाएगा माइनस वन। तो आपने देखा ये लिखा क्या हुआ है, ये वास्तव में लिखा हुआ था ये ही, जिसकी वैल्यू आपको पता चल गई कितनी आ जाएगी माइनस वन, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बोला है क्या, the average of n observation is forty if, आपने देखा पहली बात तो एक चीज के इसमें बोला हुआ है क्या कि n observation का आपका जो एवरेज है वो इतना है, तो आपने देखा टोटल जो होगा वो कितना हो जाएगा चालीस एन। अभी वन ऑब्जर्वेशन ऐड की गई जिसकी वैल्यू है एट्टी, तो आपने देखा जो n plus one observation हो गई टोटल, पहले कितनी थी n, फिर एक और ऑब्जर्वेशन जोड़ी, तो अब नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी हो गई आपकी n plus one हो गई। अब पहले n का टोटल कितना इतना, अब लास्ट वाली का टोटल कितना, टोटल कितना मतलब इसकी वैल्यू ही पता चल गई, और टोटल मतलब ये कितना आ गया आपका टोटल ऑब्जर्वेशन, मतलब sum of observation by number of observation, और एवरेज कितना हो गया इकतालीस हो गया। अब आप इसको सॉल्व करें, आपके लिए बहुत आसान है। तो आपने देखा n की वैल्यू जो है वो कितनी हो गई, थर्टी नाइन हो जाएगी। मतलब इनिशियल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन जो थी वो कितनी थी, थर्टी नाइन। क्वेश्चन में बोला है A is forty eight percent more than B और C जो है सिक्सटी परसेंट लेस देन, मतलब फोर्टी परसेंट। चलो करते हैं सॉल्व। आपने देखा कि ए बी, तो बी अगर सौ है तो ए कितना हो जाएगा एक सौ अड़तालीस और सी कितना हो जाएगा, आपने देखा सिक्सटी परसेंट लेस देन इन दोनों का सम। तो आपने देखा इन दोनों का सम कितना हो गया, इससे सिक्सटी परसेंट कम है, मतलब है कितना फोर्टी परसेंट। तो आपने जब इसको सॉल्व किया तो आपने देखा यहाँ से कि सी की जो वैल्यू आई है वो वैल्यू आ कितनी जाएगी, आपने देखा सी की वैल्यू जो है नाइन्टी नाइन पॉइंट टू आ जाएगी। ठीक है, रख दो। आपने देखा क्या पूछा था, A is what percentage more than C, तो ये इससे कितना ज़्यादा है, आपने देखा ये इससे एट और सात, वन फोर्टी एट में से अगर मैं माइनस करूं, वेट अ सेकेंड, तो आपने देखा forty eight point eight eight आ जाएगा, forty eight point eight, sorry eight eight नहीं, फोर्टी एट पॉइंट एट आ जाएगा, फोर्टी एट और हाँ ठीक है फोर्टी एट पॉइंट एट आ जाएगा। और किस पे देखनी है आपने, सी पे, तो ninety nine point two into hundred percent. तो आपने देखा कि नियर अबाउट फिफ्टी परसेंट के आसपास है, फिफ्टी से कम है थोड़ी, तो forty nine point two percent आप सॉल्व करके देखेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, क्वेश्चन में बोला है क्या distance between two places A and B is fourteen kilometre. ठीक है, बोट गई ए से बी की तरफ डाउन स्ट्रीम, फिर वापिस आई, तीन घंटे चौवालीस मिनट टोटल लगे। ठीक है, for the entire journey. If the speed of the current they the, speed of boat. आपने देखा क्या कि टाइम ऑफ डाउन स्ट्रीम जितना लगा और टाइम ऑफ अपस्ट्रीम जितना लगा, अगर मैं टोटल कर दूं उसका तो टोटल लगा कितना टाइम, तीन घंटा चौवालीस मिनट। फिर आपने एक चीज़ देखी क्या कि टाइम जो होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, आपने देखा डिस्टेंस तो कॉमन है कितना, चौदह चौदह। फिर आपने देखा speed, speed of boat in still water, आप अगर एक्स माने तो आप देखेंगे डाउन स्ट्रीम में स्पीड ऐड हो जाती है किस किस की, स्पीड ऑफ करंट और speed of boat in still water, और अपस्ट्रीम में जो है माइनस हो जाती है। तो आपने देखा चौदह by x plus two plus चौदह बाई एक्स माइनस टू हो जाएगा, और इसकी वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, तीन घंटे चौवालीस मिनट। और अगर मैं इसको फर्दर सॉल्व करूँ, आप इसको ऐसे ही रहने दें, तीन घंटा चौवालीस मिनट ही आप इसको रहने दें। ठीक है, फिर आपने देखा क्या कि अब मैं इसको सॉल्व करना शुरू करूँ। अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो आप यहाँ पे देखोगे कि मैं वैल्यू पुटिंग से कर दूँ अगर, तो आपने क्या किया, आपने सात वैल्यू पुट की पहले, तो ये सात और आठ पुट करनी आसान है। ठीक है, आपने चौदह बाई नौ बनाया, फिर आपने चौदह बाई पाँच बनाया। ठीक है, तो आपने चौदह बाई नौ और चौदह बाई पाँच बनाया, तो आपको यहाँ से पता लग गया कितना हो गया टू पॉइंट एट, और ये कितना हो गया, आपने देखा ये हो जाएगा वन पॉइंट ये तो फर्दर सॉल्व भी नहीं होगा, ठीक है। तो आप आठ रखें वैल्यू, आपने आठ रखी वैल्यू तो आपने देखा ये कितना हो गया चौदह बाई दस हो गया, और ये कितना हो गया चौदह बाई छः हो गया। और इसको अगर मैं फर्दर सॉल्व करता हूँ तो ये सात बटे तीन हो गया, और ये कितना हो जाएगा सात बाई पाँच। तो सात बाई पाँच घंटे, सात बाई पाँच घंटे हो कितने जाएंगे, आपने देखा एक घंटा, आपने देखा सात बाई पाँच को मैं क्या लिख सकता हूँ, एक सही दो बटे पाँच, तो ये कितना हो गया एक घंटा और चौबीस मिनट हो गया, ठीक है। आपने देखा एक घंटा चौबीस मिनट यहाँ से आ गया, और फिर ये कितना हो गया दो सही एक बटे तीन, तो आपने देखा दो घंटे यहाँ से आए, या फिर एक बटे तीन घंटा कितना होता है बीस मिनट। तो आप जोड़ दो, एक घंटे से दो घंटा जोड़ा तीन घंटा, चौबीस मिनट से बीस मिनट जोड़े तो तीन घंटा चौवालीस मिनट, मतलब एट जो है आपका करेक्ट आंसर था। और क्वाड्रेटिक बना के सॉल्व करना चाहो उससे भी कर लेना, आपकी वैल्यू एट आ जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन में बोला है let x be the least number. देखो एल सी एम के क्वेश्चन कितने पूछे गए, आपको बोला है x जो है लीस्ट नंबर है जब डिविजिबल, जो कि डिविजिबल बाय, मतलब इन सभी नंबर पे कटेगा x, और x जो है परफेक्ट स्क्वायर है। तो आपने देखा कि इन सब का एल सी एम कितना हो जाएगा, आपने देखा कि पैंतालीस में से नौ आ रहा है और छत्तीस में से भी नौ आ रहा था तो गया, आपने देखा सोलह और फिर आपने देखा पाँच ही बचेगा, ठीक है। तो ये जो है इन सब का एल सी एम आ जाएगा आपके पास। तो आपने देखा कि एल सी एम जो है इतना आ रहा है, ठीक है। अब एल सी एम अगर इतना आ रहा है और आपको पता चल गया यही x की वैल्यू है, तो अगर आपको x को परफेक्ट स्क्वायर बनाना है तो आपने देखा ये भी परफेक्ट स्क्वायर, ये भी परफेक्ट स्क्वायर। इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इसकी पावर टू करनी पड़ेगी। तो आपने देखा अगर number nine into sixteen into five है तो अगर मैं इंटू फाइव भी कर दूं तब भी वो नंबर सोलह पे भी जाएगा, चौबीस पे भी जाएगा, तीस पे भी, छत्तीस पे भी, पैंतालीस पे भी, पांचों नंबर पे वो नंबर जाने वाला है। और नंबर जो है आपका पर्याप्त नंबर आ गया क्या, परफेक्ट स्क्वायर। तो आपने देखा एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, आपने देखा कि सोलह और पच्चीस चार सौ, नंबर जो आ गया आपका कितना आ गया छत्तीस सौ। अभी आपको बोला है कि इसको जब डिवाइड करना है एक सौ तीस से तो रिमाइंडर कितना आएगा, तो डिवाइड कर लो भाई, कर लेते हैं। देखो आपने देखा छत्तीस सौ को अगर मैं डिवाइड करूं एक सौ तेईस से तो रिमाइंडर आना चाहिए। आपने देखा पहले तो ये दो सौ छियालीस आ गया, दो सौ छियालीस आ गया तो आपने देखा ये चार और ये एक और एक सौ चौदह आ गया, फिर ये गया तो आपने देखा एक सौ तेईस अट्ठे कितना हो जाएगा, ये एक सौ तेईस निमा कर लो तो आपने देखा सत्ताईस और फिर नौ तिया सत्ताईस, नौ दूनी अट्ठारह, बीस और नौ दो ग्यारह, तो ग्यारह सौ सात। तो आपने देखा फाइनली रिमाइंडर बचा कितना आपके पास, तैंतीस रिमाइंडर बचा। अब ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन कल सेम किया था, आपको साइड दे दी किसकी, ट्रायंगुलर पार्क की, और आपको बोला है cost of levelling the park जो है, मतलब लेवलिंग अगर पार्क की करनी है तो nine point two five rupees per metre square, मतलब एरिया जितना होगा उस पे जाएगी बात। मतलब एक मीटर स्क्वायर की आपको वैल्यू दे दी है कितनी, रुपीज़ नाइन टू फाइव, और जो एरिया आएगा आपका, एरिया किससे आएगा आपका, हिरोन्स फॉर्मूला से, सेमी पैरामीटर। फिर एरिया निकालने के लिए आपको क्या करना है, S S minus A, S minus B, S minus C, और सेमी पैरामीटर आपको पता ही है कैसे आता है, A plus B plus C by two. तो आप इसको सॉल्व कर लेना खुद से, कल सेम क्वेश्चन ऐसा हुआ था इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ, और आंसर इसका ये आ जाएगा। क्वेश्चन बोला in finding the H C F of two number by division method, मतलब डिवीजन मेथड से आपने दो नंबर, तो आपने देखा कि दो नंबर है, आप मान लीजिए ए और बी नंबर था, तो आपको बोला गया है क्वोशंट है जो वो एक है पहली बार तो, ठीक है, और फिर यहाँ पे कुछ आया होगा और फिर यहाँ पे कुछ रहा होगा, फिर दूसरी बार क्वोशंट जो है वो आठ था, और फिर यहाँ पे आया होगा तो क्वोशंट जो था यहाँ पे दो था, और लास्ट डिवाइजर जो था वो कितना था, लास्ट डिवाइजर जो था वो एक सौ पाँच था। सॉरी सॉरी ये तो डिविडेंड आ गया, डिवाइजर जो था वो एक सौ पाँच था, ठीक है। सॉल्व कर लेते हैं। आपने देखा कि लास्ट लास्ट बारी तो कट ही जाता है, प्रॉपर प्रॉपर होता है, रिमाइंडर कुछ बचता नहीं। तो आपने देखा एक सौ पाँच दूनी दो सौ दस, मतलब यहाँ पे भी दो सौ दस था, यहाँ पे भी दो सौ दस रहा होगा, तब जाके क्या हुआ है कि ये प्रॉपरली कटा है, ठीक है, मतलब यहाँ पे रिमाइंडर जीरो बचा है। अब आपको पता है यहाँ पे जो वैल्यू आती है, यहाँ पे जो वैल्यू होती है वो यहाँ पे होती है। तो आपने देखा कि दो सौ दस इंटू आठ, मतलब यहाँ पे जो नंबर आना है, यहाँ पे जो डिविडेंड आना है वो कैसा आना है, divisor into quotient plus remainder. Remainder कितना बचा आपके पास, एक सौ पाँच। तो आपने देखा कि एक सौ पाँच इंटू सत्रह लिखा है, एक सौ पाँच इंटू सत्रह की वैल्यू आपके पास कितनी आ जाएगी, तो आपने देखा एक सौ पाँच इंटू सत्रह तो सत्रह पंजे पचासी, तो सत्रह सौ पचासी आ जाएगी। मतलब यहाँ पे जो वैल्यू थी आपकी कितनी थी, सत्रह सौ पचासी, तो ये वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी, तो सत्रह सौ पचासी यहाँ पे वैल्यू आ गई। और फिर बी की अगर आपको वैल्यू निकालनी है तो सत्रह सौ पचासी divisor into quotient plus remainder, तो आपने देखा कितना आ गया नाइनटीन नाइंटी फाइव। तो आपके बी की वैल्यू कितनी आ चुकी है, नाइनटीन नाइंटी फाइव। मतलब ये दो नंबर थे जिनका डिवीजन मेथड से हम लोग एच सी एफ देखने की कोशिश कर रहे थे। तो आपको सम ऑफ नंबर पूछा है, इन दोनों का सम पूछा है, तो आप कर लो फिर इन दोनों का सम, तो आपके पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, आप देखोगे यहाँ से छत्तीस सैंतीस और सैंतीस सौ अस्सी जो है आपके पास यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन में बोला है as observe from a top of a light house, तो मान लो लाइट हाउस कुछ यहाँ पे होगा टॉप पे, तो आपने देखा ये पूरा लाइट हाउस मान लो। बोला है क्या पैंतालीस मीटर अबव सी लेवल, तो आपने देखा कि ये सी मान लो आप इसको, इससे पैंतालीस मीटर अबव है, ठीक है। और एंगल ऑफ डिप्रेशन जो है ऑफ अ शिप, मतलब एक शिप इसकी तरफ आ रही है, मान लो यहाँ से आ रही होगी, इधर साइड से आप मान लो कि इधर साइड से एक शिप आ रही है इसकी तरफ, ठीक है। तो आपने देखा sailing towards it angle change हो गया, तो आपने देखा पहले जो एंगल था वो शिप की तरफ कितना था, थर्टी, तो आपने देखा पहले जो एंगल ऑफ डिप्रेशन था, अब आपको पता है एंगल ऑफ एलिवेशन जो है एंगल ऑफ डिप्रेशन के इक्वल होता है, क्योंकि आई ऑफ साइट और बेस जो है वो पैरेलल होता है, तो ये कितना हो गया, अल्टरनेट एंगल हो गया। तो आपने देखा कि वो ना थर्टी से फोर्टी फाइव पे चेंज हुआ है, मतलब एक सेकेंड, तो आपने देखा कि अगली बार कुछ यहाँ पे होगी शिप, तभी यहाँ पे एंगल थर्टी से बड़ा बनाना, कितना बना फोर्टी फाइव डिग्री। आपने देखा ये फोर्टी फाइव। अब आपको पता है कि फोर्टी फाइव डिग्री अगर ट्रायंगल हो तो आपको पता है परपेंडिकुलर बेस इक्वल होता है, तो आपने देखा ये भी फोर्टी फाइव मीटर आ गया, ठीक है। और अगर थर्टी डिग्री की ट्रायंगल हो तो आपको पता है कि ये होता है रूट तीन और ये होता है एक और ये होता है कितना दो। तो आपने देखा एक की वैल्यू पैंतालीस आ गई, तो रूट थ्री की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आपने देखा पैंतालीस रूट तीन। आपने देखा कि टोटल तो यहाँ से लेके यहाँ तक पैंतालीस रूट तीन हो गया और यहाँ से यहाँ तक वैल्यू कितनी है पैंतालीस। तो आपसे पूछा गया है कि the distance travelled by ship during the period of observation, मतलब पहले यहाँ थी ऑब्जर्वेशन करने के टाइम और फिर यहाँ पहुँच गई, मतलब यहाँ से यहाँ की ऑब्जर्वेशन हुई है। तो आपने देखा कि दोनों का डिफरेंस कितना आ गया पैंतालीस रूट तीन माइनस पैंतालीस। तो आपने देखा कि मैं ऐसे लिख सकता हूँ इसको, तो पैंतालीस और रूट तीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी one point seven three two में से एक गया तो point seven three three two, और पैंतालीस से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा बत्तीस पॉइंट नौ मीटर। और आप हमेशा हाइट एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन में याद रखेंगे कि आपको वैल्यू पूरी लिखनी है। वन पॉइंट सेवन लिखोगे वैल्यू कुछ आए, मतलब आंसर कुछ और आएगा। अगर नियर है, बहुत ज़्यादा नियर है अगर आपका ऑप्शंस, मतलब एक छत्तीस पॉइंट नौ, एक सैंतीस, एक सैंतीस पॉइंट एक, अगर ऐसे ऑप्शंस हैं तो आप लोग पूरी वैल्यू रखें किसकी, रूट थ्री की। अगर थोड़ा दूर दूर ऑप्शन है जैसे बत्तीस, छत्तीस, चौंतीस, तो फिर आप लोग क्या कर सकते हैं, फिर आप वैल्यू पास रख सकते हैं, मतलब वन पॉइंट सेवन से भी कर सकते हैं, पर आपको one point seven three two से ही करना है। अब ये वाले क्वेश्चन बहुत करें हैं, खुद से ट्राई करना, ठीक है। अब ये क्वेश्चन आ गया, देखो पहले तो आप एक चीज़ देखो यहाँ पे कि अगर मैं ए को four point six six nine बोलूँ तो ये क्या लिखा हुआ है ए स्क्वायर, और आपने देखा ये जो होता है क्या होता है तीन का स्क्वायर होता है ये। तो अगर मैं तीन से अंदर मल्टीप्लाई कर दूँ तो आप देखोगे कि ये लिखा हुआ है two point three three one का स्क्वायर, मतलब ऊपर जो है अगर मैं इसको बी मान लूँ, अगर मैं इसको मान लेता हूँ बी, तो आपने देखा कि ऊपर लिखा हुआ है A square minus B square और नीचे क्या लिखा हुआ है, आपने देखा नीचे जो लिखा हुआ है वो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर तो मुझे दिख रहा है। फिर मैं देखता हूँ कि अगर मैं अंदर सात से मल्टीप्लाई कर दूँ, मतलब अगर मैं चौदह को देखूँ तो दो इंटू सात कह दूं अगर मैं इसको, और सात से अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूं तो आप देखोगे यहाँ पे लिखा है four point six six nine, मतलब यहाँ पे क्या बचा टू, और four point six six nine को आपने ए माना और two point three three one को आपने बी माना। तो आपने देखा ऊपर लिखा हुआ है A square minus B square, नीचे क्या लिखा हुआ है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। आपने देखा ये क्या होता है A minus B A plus B, तो आपने देखा ए प्लस बी तो ये गया, तो ए माइनस बी कितना हो गया, आपने देखा ए माइनस बी की जो वैल्यू आई है वो कितनी आई है तीन तीन आठ, दो पॉइंट तीन तीन आठ, और ए प्लस बी की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी आपके पास, आप लोग जोड़ लें, ए प्लस बी की वैल्यू जो आएगी वो कितनी आ जाएगी सात पॉइंट जीरो जीरो जीरो। तो आपने दो जीरो से दो जीरो काट दी पहले तो, फिर आपने देखा कि ये आया इतना, तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो सात पे जाएगा, सात तिया इक्कीस, फिर इक्कीस और फिर अट्ठाईस, तो आपने देखा तीन तीन चार पॉइंट तीन तीन चार आपकी वैल्यू आ जाएगी। और इसको बोला है कितना है वन माइनस के, तो के की वैल्यू आपसे पूछी है वन माइनस पॉइंट तीन तीन चार, तो आप यहाँ से देखेंगे कि आपकी वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी, आपकी वैल्यू आ जाएगी पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स। तो this is the correct answer. अब ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन बोला ए और बी टुगेदर एम्प्टी कर देंगे टैंक को इतने टाइम में। ए जो है तीन मिनट ज़्यादा लेता है किससे, बी से। आपको बताना है क्या कि ए जो है alone would empty one by third of part of the tank is. देखो आप इस क्वेश्चन को ना सबसे बेटर है आप इसको ना ऑप्शन से सॉल्व करें, वरना क्वाड्रेटिक बन जाएगी। देखो क्वाड्रेटिक कैसे बनेगी, आपने देखा ए प्लस बी जितने टाइम में काम करेगा, ए प्लस बी नहीं सॉरी उल्टा हो गया। आपको पता है क्या होता है फॉर्मूला, फॉर्मूला होता है ये कि ए का वन टोटल टाइम, बी का टोटल टाइम और ए प्लस बी का टोटल टाइम, मतलब ए और बी अगर साथ में मिलकर काम करे। आपने देखा ए ने अगर एक्स टाइम में किया, ठीक है, नहीं अगर बी ने एक्स टाइम में किया तो ए ने कितने में किया होगा, एक्स प्लस तीन में, और ए प्लस बी की आपको वैल्यू दे दी, कितने टाइम में कर रखा है आपने देखा बीस बटे तीन, तो आपने देखा यहाँ पे बीस बटे तीन हो जाएगा। एक तरीका तो ये है सॉल्व करने का, दूसरा तरीका ये है आप इसको ऑप्शन से करें। आपने देखा क्या, आपने देखा कि ए ने वन बाय थर्ड पार्ट पे पूछा भी, ए ने वन बाय थर्ड पार्ट कितने टाइम में भर दिया। आपने देखा एक बटे तीन अगर छः में भरा है तो आपने देखा पूरा जो टैंक है वो कितने में भरेगा, अठारह में भरेगा। तो इसने अठारह में भरा तो बी कितने में भरेगा, पंद्रह में। और अगर मैं इसके हिसाब से क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर दूं तो आपने देखा टोटल वर्क कितना आ गया, वन डे वर्क कितना आ गया, इतना ए और बी का। तो आपने देखा ए और बी अगर साथ में मिलकर काम करें तो नब्बे बाई ग्यारह, नब्बे बाई ग्यारह जो है कभी भी ये फ्रैक्शन नहीं ला सकती, तो मतलब ये ऑप्शन गलत। फिर पाँच देखा आपने, देखा अगर एक बटे तीन को भरने में कितना टाइम लग रहा है पाँच, तो पूरे को भरने में कितना टाइम लगेगा पंद्रह मिनट, और बी को तीन मिनट कम लगते हैं तो बी को कितना टाइम लगेगा बारह मिनट। आपने देखा टोटल वर्क इतना हो गया, वन डे वर्क कितना हो गया इतना हो गया। फिर आपने देखा कि ए और बी अगर साथ में मिलकर भरें तो total work by one hour work, one minute work आएगा, सॉरी वन डे वर्क नहीं आएगा, वन मिनट वर्क, क्योंकि यूनिट जो है मिनट में। ये चीज़ें समझ जाओगे आप, मतलब समझ जाते होगे उम्मीद करता हूँ। तो आपने देखा सिक्सटी बाई नाइन, इसको मैं काट सकता हूँ बीस बाई तीन, बीस बाई तीन जो होता है वो छः सही दो बटे तीन, मतलब this one is the correct answer. तो आप इसको ऑप्शन से सॉल्व करें, आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। ये क्वेश्चन आप लोग खुद करना, सेम क्वेश्चन मैं दो शिफ्ट में करा चुका हूँ, कल और परसों की में, ठीक है। क्वेश्चन बोला an article is marked at hundred percent above the cost price, और फिर दो सक्सेसिव डिस्काउंट दे दिया। आपने देखा पहली बात तो अगर उसने कॉस्ट प्राइस इतना है तो इस पे हंड्रेड परसेंट ज़्यादा पे इसको, तो आपने देखा इसका हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा, हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट हंड्रेड होगा, और हंड्रेड ही ज़्यादा इसने कर दिया, तो आपने देखा हंड्रेड पे हंड्रेड ज़्यादा, तो मार्क प्राइस कितना हो गया दो सौ हो गया। अभी क्या हुआ कि इस मार्क प्राइस पे पाँच परसेंट और बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया, तो आपने देखा पाँच परसेंट का अगर डिस्काउंट दे तो इतनी वैल्यू आ जाएगी, और अगर बीस परसेंट का दे तो अस्सी परसेंट पे बिकेगा। तो आपने सॉल्व किया इसको आगे, तो आपने देखा ठीक है, तो ये गया पाँच पे और ये गया फिर उन्नीस पे, तो नाइनटीन एट जा कितना होता है सबको पता है, नाइनटीन एट जा होता है वन फिफ्टी टू। ठीक है, तो बोला है क्या, it is sold at X percent profit. तो आपने देखा कॉस्ट प्राइस इतना, सेलिंग प्राइस इतना, तो प्रॉफिट कितना हो गया, आपने देखा प्रॉफिट जो हो गया वो बावन परसेंट हो गया। एक तरीका तो ये है, और दूसरा तरीका आप ऐसा भी कर सकते थे क्या कि इन दो डिस्काउंट का सक्सेसिव डिस्काउंट निकाल लेते, पाँच प्लस बीस माइनस पाँच इंटू बीस बाई सौ, तो आपने देखा कि वैल्यू जो आती कितनी आ जाती, चौबीस आ जाती। अब आपने देखा प्रॉफिट जो होता है वो क्या होता है, mark price minus discount minus mark into discount by hundred. तो आपने देखा चौबीस माइनस चौबीस माइनस चौबीस कितना हो जाएगा, माइनस चौबीस और माइनस चौबीस माइनस अड़तालीस, तो सौ माइनस अड़तालीस कितना हो जाएगा, बावन परसेंट, ऐसे भी हो जाता है। ठीक है, अब ये वाला क्वेश्चन है, आपने देखा सॉलिड मेटेलिक स्फीयर रेडियस है इतनी, ठीक है, कितनी, सिक्स पॉइंट तीन। तो आपने देखा आपको मेटेलिक स्फीयर की वॉल्यूम का वॉल्यूम को इक्वल रखना है कितना, राइट सर्कुलर कॉन के वॉल्यूम के। तो आपने देखा ये कितना होता है इतना, और आर स्क्वायर करना पड़ेगा, एच की वैल्यू पता है, रेडियस की तो पता ही नहीं। तो आपने सॉल्व किया, आपने देखा पाई बाई तीन से पाई बाई तीन तो गया। फिर आपने देखा कि आर स्क्वायर और यहाँ पे कितना चार इंटू छः पॉइंट तीन, छः पॉइंट तीन इंटू छः पॉइंट तीन और यहाँ पे कितना है पच्चीस पॉइंट दो। तो अगर मैं इसको आगे सॉल्व करूँ तो आपने देखा कि चौबीस और सिक्स पॉइंट तीन, तो ये तो गया। तो आपने देखा सिक्स पॉइंट तीन आ गया यहाँ से, तो गया गया। तो आपने देखा रेडियस की वैल्यू आपके पास सिक्स पॉइंट थ्री सेंटीमीटर आ गई, मतलब रेडियस ऑफ कोन जो है वो इक्वल हो गई रेडियस ऑफ स्फीयर के। तो आपको बोला है what is the ratio of diameter of base. तो आपने देखा रेडियस इतनी है तो डायमीटर कितना हो जाएगा बारह पॉइंट छः, दो गुना हो जाएगा इसका। और हाइट से आपको पूछा है कि इसका रेशो क्या है, तो आपने देखा हाइट और इसका रेशो कितना है, वन रेशो टू है। ठीक है, अब ये वाला क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन में बोला है क्या रूट एटीन, तो आपने देखा रूट एटीन जो होगा वो करीबन, आप अगर इसको देखो आंखें पाड़ के तो ये होगा क्या, आपने देखा या तो ये होगा रूट सिक्स इंटू रूट तीन होगा, ठीक है, और फिर अगर आप रूट सिक्स और रूट तीन का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से छः आ जाएगा, तीन और जोड़ के कितना आएगा नौ, आपकी बात नहीं बनेगी। आपने देखा नौ और दो का मल्टीप्लीकेशन, आपने देखा अगर मैं इसका स्क्वायर करूँ कितना नौ आ जाएगा, इसका स्क्वायर दो, तो दोनों को जोड़ा ग्यारह, ग्यारह वैल्यू आ रही है। मतलब आपको क्या दिया गया है अंदर अंडर रूट नाइन और अंडर रूट टू का होल स्क्वायर। अब आप इसको खोलो, आपने देखा नौ प्लस दो हो जाएगा ग्यारह plus two under root nine into two मतलब कितना हो जाएगा plus two under root eighteen हो जाएगा। तो आपने देखा कि ये जो लिखा हुआ है वो क्या लिखा है अंडर रूट, मतलब ये तो गया अंडर रूट कट गया। तो आपने देखा अंडर रूट नाइन क्या होता है तीन और इसकी वैल्यू क्या होती है एक पॉइंट चार एक। तो आपने देखा चार पॉइंट चार एक जो है आपका आंसर आ जाएगा, सी जो है करेक्ट आंसर।
क्वेश्चन में बोला पर्सन सोल्ड एंड चेयर इतने प्रॉफिट पे, और अगर वो उसको इतने रुपीस ज़्यादा में बेचता तो उसको इतना लाभ होता। देखो एक चीज़ देखते हैं पहले, क्या आपने देखा कि अगर वो सोल्ड करता इतने रुपीस ज़्यादा पे, कॉस्ट प्राइस है इतना, तो पहले तो मैं ये देख लेता हूँ कि इतने रुपीस पे क्या प्रॉफिट होगा। आपने देखा इतने रुपीस पे प्रॉफिट होगा कितना, इतना। भाई अगर मैं देखूं कि प्रॉफिट परसेंटेज कितनी आएगी, तो मैंने देखा कि इतने रुपीस ज़्यादा पे बेच रहा है, मतलब पहले भी प्रॉफिट पे कुछ बेच रहा था, फिर इतने ज़्यादा पे मतलब इतना और प्रॉफिट कमा रहा है वो। पहले आपने देखा कि पहले तेरह परसेंट प्रॉफिट पे वो बेच रहा था, फिर आपने देखा कि प्रॉफिट पे तो पहले ही बेच रहा था, अब उससे भी ज़्यादा रुपए पे बेच रहा है, तो आपने देखा अब भी इतना तो प्रॉफिट कमा रहा है वो कितना, छः सौ सात पॉइंट पाँच। तो आपने देखा छः सौ सात पॉइंट पाँच जो है सैंतीस सौ पचास पे कितना प्रॉफिट देगा। आपने देखा छः सौ सात पॉइंट पाँच जो है वो सैंतीस सौ पचास पे प्रॉफिट कितने का देगा। आप इसको सॉल्व करेंगे वैल्यू, एक मिनट मैं कैलकुलेटर यूज करूं, तो आपने देखा कि सिक्स ज़ीरो सेवन फाइव और तीन सौ पचहत्तर, तो ये गया एक पे, और फिर आप देखेंगे कि तीन सौ पचहत्तर अगर मैं काट दूँ तो दो तीन और दो दो सौ, तो ये छः, तो सिक्सटीन पॉइंट टू परसेंट आ जाएगा। मतलब आपने देखा क्या कि प्रॉफिट परसेंटेज जो है इतने की वो कितनी हो जाएगी, सिक्सटीन पॉइंट टू। अभी आपने देखा क्वेश्चन में लिखा गया था, क्वेश्चन में लिखा था कि तेरह परसेंट पे तो वो पहले ही बेच रहा था अपनी चेयर को, तेरह परसेंट लाभ पे पहले बेच रहा था, उसके बाद वो इतने रुपीस ज़्यादा मतलब इतने प्रॉफिट ज़्यादा पे बेच रहा है। तो अब आपने देखा कि पहले तेरह परसेंट फिर इतना प्रॉफिट और जोड़ दिया तो प्रॉफिट हो कितना गया, आपने देखा उनतीस पॉइंट दो परसेंट प्रॉफिट पे उसने फाइनली बेचा है, तो एक्स की वैल्यू जो है उनतीस पॉइंट दो आ जाएगी। अब ये वाला क्वेश्चन है सिंप्लीफिकेशन का, आप लोग खुद से करना, ठीक है। अब ये क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन में बोला है क्या, क्वेश्चन में बोला है ट्रायंगल ए बी सी है जिसमें एंगल ए जो है वो नाइन्टी डिग्री है, बना दो। तो आपने देखा triangle A B C angle A ninety degree, तो आपने देखा राइट एंगल ट्रायंगल है, आपने देखा ये ए, आप इसको बी माने, इसको सी मान लें, ठीक है। आपने देखा ए बी की वैल्यू आपको सोलह दे रखी, ए सी की आपको बारह दे रखी, तो आपको बी सी की पता चल जाएगी कितनी हो जाएगी, बीस, क्योंकि आपको पता है सोलह बारह और बीस का जो होता है ट्रिपलेट होता है, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल में तो आपको ट्रिपलेट याद करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। फिर आपको बोला D is the mid point of इतना, तो आपने देखा डी पॉइंट ये है तो ये भी छः हो गया और फिर ये भी छः हो गया, ठीक है। और फिर आपने देखा कि डी ई जो है, मतलब ये जो है ये परपेंडिकुलर है किस पे, बी सी पे, ठीक है। आपसे area of triangle C E D E पूछा है। देखो पहली बात तो ना मुझे ट्रायंगल को सिमिलर करना पड़ेगा। ट्रायंगल अगर मुझे सिमिलर करनी है तो मैं देखता हूँ क्या कि मैं ई अगर बोलूँ तो मैं देखूंगा ट्रायंगल सी ई डी जो है वो सिमिलर हो जाएगी किसके। आपने देखा ए बी सी में बात करनी है तो आपने देखा सी एंगल तो कॉमन है, और फिर जहां नाइन्टी डिग्री ई पे है तो ए बी सी ट्रायंगल में ए पे है, तो आपने देखा सी ए बी मतलब ट्रायंगल सी ई डी जो है वो सिमिलर हो जाएगी किस ट्रायंगल के, ट्रायंगल सी ए बी, क्योंकि सी एंगल तो कॉमन हो गया और सी ई डी जो है वो भी नाइन्टी डिग्री और सी ए बी जो है वो भी नाइन्टी डिग्री है। तो आपने देखा ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गई। अभी आपको पता है एक चीज क्या कि एरिया जो होता है दोनों ट्रायंगल का उसका जो रेशो होता है वो साइड के रेशो के स्क्वायर के इक्वल होता है। तो आपने देखा कि इसकी साइड कितनी बनी, सी ए सी डी बनाओ ना, क्योंकि सी डी की वैल्यू आपको पता है, वेट। तो आपने देखा कि सी डी की वैल्यू मतलब इस छोटी वाली ट्रायंगल का सिर्फ आपको एक साइड पता है क्या, सी डी। ये जो सी डी है तो ये किसके इक्वल होगी, सी बी के। तो आपने देखा C D by C B का स्क्वायर, तो सी डी की वैल्यू कितनी, छः, सी बी सी बी मतलब बी सी की वैल्यू कितनी, इतना। और आपको area of triangle C A B भी पता है क्या, आपको पता है half into base into height होता है। तो आपने देखा सोलह छिक कितना हो जाएगा, छियानवे। तो आपने देखा इसका एरिया जो है वो कितना आ जाएगा, नाइन्टी सिक्स। अब आपको area of triangle C E D निकालना कौन सी बड़ी बात रह गई। तो आपने देखा कि छिक छिक छत्तीस चार सौ इंटू छियानवे, तो आपने देखा नौ पे चला जाएगा ये, तो नाइन एट वन और eight six four by hundred हो जाएगा। तो eight point six four centimetre square जो है आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन में बोला है क्या, देखो ये क्वेश्चन तो एलिगेशन से करना, इसके अलावा करना ही मत। और ऐसे ऐसे मैंने एक लाख क्वेश्चन कराए होंगे आपको, रेशियो एंड प्रोपोर्शन में ज्यादा हो गया, मेरे को पता मैंने ज्यादा फेंक दी, पर ऐसे ऐसे बहुत क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं। देखो कैसे होगा question. The total number of male और फीमेल दे रखा है किसी टाउन में कितना, सत्तर हजार, number of male increase by इतना, number of female increase by इतना, then total number of males and females in the town would increase by इतना, what is the difference between the number of males and females in the town in the beginning. ठीक है, तो आपने देखा क्या कि आपने देखा कि सत्तर हजार टोटल पॉपुलेशन है। आप क्या करो, एलिगेशन लगा दो, है तो इसके तीन चार मेथड सॉल्व करने के, पर एलिगेशन is the best. आपने देखा सत्तर हजार का छह परसेंट कितना हो गया, आपने देखा सत्तर हजार का छह परसेंट हो गया बयालीस सौ। मतलब आपने देखा क्या कि छह परसेंट पॉपुलेशन किसकी इंक्रीज हुई है, आपने देखा छह परसेंट पॉपुलेशन मेल की इंक्रीज हुई है। तो आपने देखा बयालीस सौ जो है मेल में इंक्रीमेंट आया और चार परसेंट फीमेल की, तो आपने देखा अट्ठाईस सौ जो है फीमेल में इंक्रीमेंट आया। और टोटल पॉपुलेशन में कितना इंक्रीमेंट आया, आपने देखा पहले थी सत्तर हज़ार, फिर होगी तिहत्तर हज़ार पाँच सौ बीस। तो आपने देखा कि जो टोटल पॉपुलेशन में इंक्रीमेंट आया वो कितने का आया, पैंतीस सौ बीस। आपने देखा कि मेल और फीमेल की बात अलग अलग कर रहे थे तो हमने इनको अलग अलग लिख लिया। अब मेल और फीमेल को मिला के जब मैं पॉपुलेशन की बात कर रहा हूं जिसमें मेल और फीमेल दोनों आ गई, मैंने इसको बीच में लिख लिया। अब मैं क्या करता हूं, इसका डिफरेंस लेता हूं। आपने देखा इसका डिफरेंस कितना आ जाएगा, आपने देखा डिफरेंस आ गया सात सौ बीस यहां से, और यहां से आ जाएगा अस्सी, और यहां से कितना फिर सात सौ बीस, और फिर यहां से कितना आ गया, आपने देखा छह सौ अस्सी आ जाएगा करीबन, हाँ छह सौ अस्सी है। ठीक है, तो आपने देखा सात सौ बीस और छह सौ अस्सी रेशो आ गया, मतलब मेल और फीमेल का जो रेशो है वो कितना, सात सौ बीस रेशो छह सौ अस्सी। अब मैं इसको फर्दर काट भी सकता हूँ, आपने देखा सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह रेशो अठारह पे चला जाएगा, ठीक है। तो आपको पता चल गया कि मेल और फीमेल का जो रेशो है वो कितना है, एटीन रेशो सेवनटीन। आपने देखा कि मेल और फीमेल को जोड़ के जो कि टोटल पॉपुलेशन आती है वो है कितनी, आपने देखा रेशो के हिसाब से तो कितनी हो जाएगी अठारह और सत्रह पैंतीस, और टोटल पॉपुलेशन आपको इनिशियली कितनी दे रखी है बिगिनिंग में सत्तर हज़ार, तो एक की वैल्यू कितनी होगी दो हज़ार। आपसे पूछा गया कि डिफरेंस बताइए मेल और फीमेल का टाउन में बिगिनिंग में, तो आपने देखा बिगिनिंग में जो रेशो था वो कितना था अठारह रेशो सत्रह, और पॉपुलेशन कितनी थी सत्तर हज़ार, तो टोटल पॉपुलेशन सत्तर हज़ार, तो मेल और फीमेल को जोड़ के पैंतीस की वैल्यू कितनी होगी सत्तर हज़ार, तो एक की वैल्यू कितनी आ गई दो हज़ार, और इन दोनों का डिफरेंस जो कि अठारह माइनस सत्रह, इन दोनों का डिफरेंस भी एक ही है। तो आपने देखा कि इन दोनों का डिफरेंस मेल और फीमेल का जो टाउन में बिगिनिंग में डिफरेंस था वो कितना था दो हज़ार था। अब ये वाला क्वेश्चन आ गया, आपको पता है थीटा की तीन वैल्यू पुट कर सकते हैं। पहले थर्टी लगाओ, थर्टी लगाया तो आपने देखा सात एक बटे चार और तीन तीन बटे चार, तो आपने देखा सात बटे चार नौ बटे चार, तो सात और नौ सोलह बाई चार कितना हो गया चार, तो मैच होगी, लो पहली बारी में मैच हो गया। तो तो आपने देखा टू थीटा था, तो आप ऐसे भी मान सकते हैं कि थर्टी डिग्री वैल्यू होगी, ठीक है, क्योंकि टेन नाइन्टी जो होता है वो इन्फिनिटी हो जाता है फिर, तो इन्फिनिटी तो आपको पता ही है, फिर इन्फिनिटी तो पॉसिबल ही नहीं है चीज़। तो आपने देखा टेन स्क्वायर सिक्सटी ये कितना हो गया तीन, और कोसेक स्क्वायर सिक्सटी डिग्री जिसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, आप यहाँ से देखोगे इसकी वैल्यू जो है आ जाएगी चार बटे तीन। तो आपने देखा तीन तीन नौ, तेरह बटे तीन is the correct answer. Question बोला है ए इन्वेस्ट, देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मतलब मान के चलना कि बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में बोला है, पहली बात तो आप ना अलग अलग पढ़ना शुरू करो इस क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन दो हज़ार सत्रह से पहले बहुत आया है, ठीक है, तो एस एस सी ने क्वेश्चन बहुत पूछा है। अब इस वाले जब टी सी एस ने एग्जाम कंडक्ट करना शुरू किया तो पहला क्वेश्चन देखा मैंने ये पूछा है, बाकी इससे पहले बहुत क्वेश्चन पूछा जाता रहा है। क्वेश्चन में बोला है आउट ऑफ टोटल प्रॉफिट इतना। आपने देखा पहली बात तो टोटल प्रॉफिट जो कि प्रॉफिट ऑफ ए और प्रॉफिट ऑफ बी है वो कितना टोटल प्रॉफिट इतना, ठीक है। फिर बोला क्या शेयर ऑफ बी, मतलब प्रॉफिट में जो शेयर है बी का वो ए से इतना कम है, तो आपने देखा ए से कम मतलब ए और बी का जो डिफरेंस है प्रॉफिट का वो आपको इतना दे दिया, ठीक है। अब आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके प्रॉफिट ऑफ ए निकाल सकते हैं। प्रॉफिट ऑफ ए जो है आपका कितना आ जाएगा, इन दोनों का जोड़ करो जो कि कितना आ गया चौदह अट्ठासी, तो आपने देखा सात चौवालीस जीरो जीरो, ये तो आ गया प्रॉफिट ऑफ ए। आपने देखा प्रॉफिट ऑफ बी कितना आ गया, प्रॉफिट ऑफ बी जो आपके पास आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, आपने देखा कि आपको इन दोनों का डिफरेंस करना पड़ेगा, तो यहाँ फिर माइनस भी कर सकते हैं आप लोग, तो आपने देखा कि ये आ जाएगा चार नौ छः जीरो जीरो, ठीक है। तो आ गया प्रॉफिट ऑफ ए और प्रॉफिट ऑफ बी आ चुका है। फिर मैं क्या करता हूँ, मैं देखता हूँ क्या कि मुझे पता है कि प्रॉफिट ऑफ ए और प्रॉफिट ऑफ बी का जो रेशो होता था वो क्या होता था, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम और इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम। तो आपने देखा कि अब मैं प्रॉफिट ऑफ ए यहाँ रखता हूँ, तो आपने देखा सात सात सौ चौवालीस, क्योंकि जीरो से जीरो तो कटी जानी है, और फोर नाइन्टी सिक्स। फिर मैंने देखा इन्वेस्टमेंट ऑफ ए को ऐसे लिख दो, इन्वेस्टमेंट ऑफ बी को भी ऐसे लिख दो। टाइम देख लेते हैं। आपने देखा बी इन्वेस्ट करता है साढ़े सात के लिए और ए जो है दो ढाई मंथ ज़्यादा के लिए। तो आपने देखा बी अगर साढ़े सात मंथ के लिए इन्वेस्ट कर रहा है तो ए कितने के लिए करेगा, ढाई मंथ ज़्यादा, तो साढ़े सात में ढाई ज़्यादा कितना हो गया दस, तो आपने देखा ये हो गया तीन बटे चार। फिर आप देखते हो कि अगर मैं प्रॉफिट देखता हूँ कि प्रॉफिट का रेशियो जो है वो कितना आ जाएगा, तो मैं एक चीज़ देखूंगा कि अगर मैं देखूं टू फोर्टी एट पे, तो टू फोर्टी एट पे ये दो पे जाएगा और ये तीन पे जाएगा। तो आपने देखा ये तीन रेशो दो आ गया, यहाँ से ये चला गया और ये दो आ गया। तो आपने देखा इन्वेस्टमेंट ऑफ ए जो है और इन्वेस्टमेंट ऑफ बी का जो रेशियो है वो कितना है, दो रेशो एक। अब आपने देखा क्या कि ए ने बी से कितना इन्वेस्ट ज़्यादा किया था, छः लाख। तो आपने देखा रेशो में कितना ज़्यादा हो रहा है, एक इन्वेस्ट ज़्यादा हो रहा है, एक की वैल्यू कितनी आ गई, छः लाख। आपसे पूछा क्या, आपसे पूछा है कैपिटल ऑफ बी बताइए, तो कैपिटल ऑफ बी था कितना, छः लाख। मतलब एक सेकेंड एक second, then the capital of B पूछा है आपसे ना, तीन बटे चार। ओहो टाइम हमने उल्टा कर दिया है यहाँ पे, देखो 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 टाइम उल्टा हो गया गलती से, उससे हमारा रेशो गलत बन गया। ठीक है, देखिए आपने देखा प्रॉफिट ऑफ ए कितना था, सात लाख चौवालीस हजार। तो आपने पता है जीरो से जीरो तो मैंने काट ही देनी है, तो मैंने इसको ऐसे लिख लिया। फिर आपने देखा इन्वेस्टमेंट ऑफ ए टाइम कितना, आपने देखा बी जो है साढ़े सात मंथ के लिए इन्वेस्ट कर रहा है और ए जो है बी से ढाई मंथ ज़्यादा, मतलब दस मंथ के लिए। तो आपने देखा यहाँ से तीन, यहाँ से चार और ये तीन और दो पे गया। तो आपने देखा इन्वेस्टमेंट ऑफ ए और बी का रेशियो कितना आ गया, नौ रेशो आठ। अब सही है, ठीक है। तो आपने देखा कि ए ने बी से कितना ज़्यादा, आपने देखा ए ने बी से एक ज़्यादा रेशो के हिसाब से क्वेश्चन में कितना बोला है कि छः लाख, तो एक की वैल्यू कितनी आ गई छः लाख, मतलब ए ने बी से ज़्यादा कितना इन्वेस्टमेंट किया रेशो के हिसाब से। एक क्वेश्चन में बोला है कि रुपीज़ में जो है छः लाख रुपए ज़्यादा इन्वेस्ट किए किसने, ए ने बी से ज़्यादा। तो आपने देखा एक की वैल्यू इतनी आ गई। अब आपसे पूछा investment of B, investment of B जो है आठ की वैल्यू आप निकालेंगे तो forty eight lakh rupees is the huge amount. तो ये जो है बी का कैपिटल है। क्वेश्चन में बोला in a school sixty percent of the number of boys, आपने देखा कि बॉयज और गर्ल्स, आपने मान लिया टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं थाउजेंड, तो सिक्सटी परसेंट मतलब छह सौ जो है बॉयज हैं, चार सौ जो है गर्ल्स हैं। उसके बाद twenty percent of the number of boys are failed, मतलब पास कितने हो गए, आपने देखा एट्टी परसेंट पास हो गए, तो छह सौ का जो एट्टी परसेंट है वो कितना हो जाएगा फोर एट्टी। फिर आपने देखा sixty five percent of the number of girls are passed, ठीक है, Passed sorry pass the examination. तो आपने देखा सिक्सटी फाइव परसेंट इसका कितना हो जाएगा, तो आपने देखा कि चार सौ का सिक्सटी फाइव परसेंट जो है वो हो जाएगा एक सौ तीस, दो सौ साठ हो जाएगा, ठीक है। फिर आपको बोला था the percentage of the total number of student who passed, तो आपने देखा बॉयज इतने पास हुए, गर्ल्स इतनी, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने पास हो गए, आपने देखा कि जीरो चार और चार और दो छः, तो आपने देखा सेवन फोर्टी स्टूडेंट जो है पास हो गए। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जो थे कितने थे, थाउजेंड थे, तो आपने देखा सेवेंटी फोर परसेंट स्टूडेंट जो है वो पास हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन में बोला working seven hours a day eighteen percent can complete. तो आपने देखा M D H the real spices of India, ठीक है। तो आपने देखा कि seven hours a day eighteen percent और बत्तीस दिन, और आपसे पूछा है कि चौदह परसेंट कितने दिन लेंगे, आठ। तो आपने देखा अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये गया दो पे, और फिर ये गया सोलह पे, और फिर ये गया दो पे, तो आपने देखा छत्तीस दिन लग जाएंगे। आसान क्वेश्चन है, ठीक है, और लेवल काफ़ी अच्छा है इनके क्वेश्चंस का, तो इसलिए मैं सॉल्व करा रहा हूँ आपको। पाइप ए और बी जो है टैंक को भरेगा कितने टाइम में, ये भरेगा छत्तीस में, ये भरेगा अड़तालीस में। तो आपने देखा टोटल वर्क कितना आ जाएगा, आपने देखा टोटल वर्क जो है वो आ जाएगा वन फोर्टी फोर आ जाएगा, ठीक है। तो आपने देखा कि बी का वन आवर वर्क कितना आ गया तीन, और ए का कितना आ जाएगा चार आ जाएगा। Both pipes are open together for nine hours, और फिर ए को क्लोज कर दिया गया, रिमेनिंग पार्ट को बी। देखो सेम क्वेश्चन आया हुआ इससे पहले इसी शिफ्ट में क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूँ। तो आपने देखा एक घंटे में सात काम कर देंगे, नौ में कितना कर देंगे सिक्सटी थ्री। तो आपने देखा सिक्सटी थ्री को अगर मैं माइनस करूँ तो एट्टी वन रह गया। अभी आपको बोला है कि ए को बंद कर दिया, अब भरना किसको है बी को, तो अकेला रिमेनिंग पार्ट, रिमेनिंग पार्ट कितना रह गया एट्टी वन। अब एट्टी वन को कितने टाइम में भरेगा, आपने देखा वन आवर वर्क कितना है, एक घंटे में तीन काम करता है, तो एट्टी वन काम कितने टाइम में कर देगा सत्ताईस घंटे में। क्वेश्चन में बोला है a field is in the form of circle. देखो ये क्वेश्चन भी मैं आपको अभी करा रहा हूँ ना, इससे पहले पता नहीं सीपीओ टू थाउजेंड ट्वेंटी के सेशन में आया, पता नहीं सीजीएल नाइनटीन के, तो इंपॉर्टेंट है सारी चीजें यार, ठीक है। क्वेश्चन बोला है field is in the form of circle, मतलब फील्ड है सर्कल की फॉर्म में है। Cost of fencing around it, fencing around it का मतलब क्या समझे आप कि जो इसका सरकमफ्रेंस है ना, मतलब यहाँ पे फेंसिंग हो रही है पूरे पे, तो आपने देखा सरकमफ्रेंस पे फेंसिंग हो रही है, तो आपने देखा सरकमफ्रेंस पे फेंसिंग हो रही है, और आपको बोला है क्या कि एक मीटर की कॉस्ट बारह रुपये पड़ रही है। तो आपने देखा बारह रुपये की कॉस्ट मतलब बारह रुपये में एक मीटर हो रहा है, तो एक रुपये में कितना हो जाएगा एक बटे बारह मीटर। फिर आपने देखा कि आपको दिया है क्या कि पैसा कितना खर्च हुआ है छब्बीस सौ चालीस, तो आपने देखा छब्बीस सौ चालीस में अगर मैं एक बटे बारह मीटर के हिसाब से देखूं तो कितना लग गया, तो आपने देखा कि दो सौ बीस मीटर, मतलब दो सौ बीस मीटर इन्होंने क्या किया, इन्होंने बारह रुपए पर मीटर के हिसाब से फेंसिंग की और इन्होंने छब्बीस सौ चालीस रुपए खर्च दिए। तो आपने देखा कि दो सौ बीस मीटर पे फेंसिंग हुई है, मतलब जो सर्कल की सरकमफ्रेंस है वो आपको दे दी, कितनी दे दी, पैरामीटर जो है आपको दे दिया, या सरकमफ्रेंस बोलो वो आपको दे दिया, कितना दे दिया आपको दो सौ बीस मीटर, मतलब दो सौ बीस मीटर पे फेंसिंग हुई है, जिसका खर्चा कितना आया आपका छब्बीस सौ चालीस रुपए। और आपको पता है सरकमफ्रेंस की वैल्यू होती कितनी है, टू पाई are. तो आपने देखा कि ये तो गया एक सौ दस में और आर की वैल्यू जो आएगी एक सौ दस बाईस सात, तो आपने देखा आर की वैल्यू जो है कितनी आ गई पैंतीस मीटर, ठीक है, आर की वैल्यू आ गई पैंतीस मीटर। अभी आपको एरिया निकालना है फील्ड का, तो पाई आर स्क्वायर, तो आपने देखा कि ये जाएगा पांच पे, तो एक सौ दस, तो ये आ जाएगा आपका three eight five zero is the correct answer. अब ये वाला क्वेश्चन आ गया। अब आपको एक चीज पता होनी चाहिए इसके लिए क्या, कि ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता था सत्रह से पहले, ठीक है, सत्रह मतलब अठारह से पहले कह सकते हैं। अब आपको एक चीज पता है कि मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि x cube plus y cube plus z cube minus three x y z की वैल्यू जो होती है वो क्या होती है, x plus y plus z, x square plus y square plus z square minus minus x y minus y z minus z x. अब मैं क्या करता हूँ, मैं ना इस पूरी इक्वेशन को दो से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, डिवाइड कर देता हूँ। आपने देखा कि अगर मैंने दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो आप देखोगे क्या कि एक रिजल्ट तैयार हुआ, क्या कि आपने देखा टू एक्स स्क्वायर हो गया, two y square, two z square, ठीक है। उसके बाद आपने देखा कि two x y, two y z, two x z. तो अगर मैं बात करूं कि मैं एक एक्स स्क्वायर लूं और एक वाई स्क्वायर और टू एक्स वाई लिखूं, तो आप देखो एक्स माइनस वाई को होल स्क्वायर लिखा है, और ऐसे ही एक वाई और जेड और फिर एक एक्स और जेड लेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे कि ये जो रिलेशन तैयार होता है वो कुछ ऐसा रिलेशन आपके सामने तैयार होगा, ठीक है। मतलब x cube plus y cube plus z cube minus three x y z की वैल्यू ये भी होती है, ठीक है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए जिसमें आपको x की वैल्यू, y की वैल्यू, z की वैल्यू दे दे और x plus y plus z आपको जीरो ना दिखे, तब आप ये वाली वैल्यू यूज करेंगे। देखो क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका क्या है। आपने देखा x cube plus y cube plus z cube minus three x y z की वैल्यू बताओ। मैंने क्या किया, x की वैल्यू पुट की, x की वैल्यू कितनी इतनी, y की वैल्यू कितनी इतनी, z की वैल्यू कितनी इतनी, ठीक है। फिर मैंने देखा क्या x minus Y, आपने देखा x minus Y कितना, आपने देखा x minus Y जो है वो इतना है, y minus Z आपने देखा कितना है, आपने देखा y minus Z जो है वो इतना है। फिर आपने देखा x minus Z जो है वो कितना है, या z minus x, तो आपने देखा वो इतना है। अब आप इसको सॉल्व कर लें। आपने देखा कि इधर जो है वो कितना आ जाएगा जोड़ के, आपने देखा ये तो आ गया सोलह पॉइंट छः बाय दो, और इधर से कितना आ जाएगा आप देखोगे कि point zero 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 one, point zero zero दो पाँच और पॉइंट जीरो जीरो तीन छः। तो अगर मैं अब इसको जोड़ दूं तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे तो आ गया एट पॉइंट थ्री इंटू और पच्चीस और छत्तीस कितना हो गया, सिक्सटी वन सिक्सटी टू हो जाएगा, point zero zero six two. अब आप इसको आगे सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे point zero five one four six is the correct answer. ठीक है, क्वेश्चन बोला है a twenty two metre long ladder whose foot is on the ground. अच्छा, तो आपने देखा कि लेडर जो है वो कितनी है और फुट जो है ग्राउंड पे है, तो आपने देखा ये ट्वेंटी टू मीटर की है। Lean against the wall making angle sixty degree with the ground, तो आपने देखा सिक्सटी डिग्री बना रही है किसके साथ, ग्राउंड के साथ, आपने ग्राउंड ये मान लिया। आपसे पूछा है what is the height of the point where the ladder touches the wall, तो आपने मान लिया वॉल ये है, तो आपने देखा हाइट पूछी है कि जहां पे वॉल को टच कर रही है, आपने देखा वॉल को यहाँ टच कर रही है, मतलब इसकी वैल्यू पूछी है। तो आपने देखा दो की वैल्यू आपको दे दी, रूट तीन की आपसे वैल्यू पूछी है, तो आपने देखा कि दो की वैल्यू इतनी, एक की वैल्यू इतनी, रूट तीन की वैल्यू इतनी, तो ग्यारह रूट तीन is the correct answer. अभी वाला क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन में दिया the sides of triangle A B C इतनी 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 है, ठीक है। What is the radius of the of its circum circle, circum circle की रेडियस मतलब सरकम रेडियस पूछ रहा है, ठीक है। पहली बात तो आपको एक चीज पता होनी चाहिए, क्या आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा ना, आपको तीन साइड दे देगा ट्रायंगल की और आपसे पूछेगा सरकम रेडियस बताओ, या सरकम सर्कल की रेडियस बताओ, या इन सर्कल की रेडियस बताओ, या इन रेडियस, मतलब चारों का मतलब सरकम सर्कल की रेडियस मतलब सरकम रेडियस, इन सर्कल की रेडियस मतलब इन रेडियस। तो इन दोनों चीजों को जब भी आपसे पूछेगा तो आप मान करके चलना वो ना डेढ़ सियाना बनने की कोशिश कर रहा है, वो कुछ नहीं कह रहा, वो आपको ये ट्रायंगल जो है ना आपको टिपिकल सा एक ट्रिपलेट देके आपको जस्ट ये देखना चाह रहा है कि आपको ट्रिपलेट की नॉलेज है कि नहीं है, आप इसको राइट एंगल ट्रायंगल पहचान सकते हो कि नहीं। देखो मेरा पहचानने का तरीका क्या है, मैं इसको सॉर्ट करता हूँ, बहुत ज़्यादा सॉर्ट करता हूँ। सॉर्ट करने का तरीका क्या है, मैं पॉइंट फाइव हटाऊंगा, पॉइंट फाइव हटाया तो मैंने दो से मल्टीप्लाई किया तो मैं देखूंगा बीस आ गया, इक्कीस आ गया, उनतीस आ गया। अब मुझे पता है बीस, इक्कीस और उनतीस का तो ट्रिपलेट होता है, जिसमें से हाइपोटेन्यूज जो होता है बड़े वाला होता है सबसे। तो आपने देखा कि चौदह पॉइंट पाँच जो है हाइपोटेन्यूज हो गया, मतलब सबसे बड़ी साइड। तो आपको पता है सरकम रेडियस होती क्या है राइट एंगल ट्रायंगल में, सबसे बड़ी साइड मतलब हाइपोटेन्यूज बाई टू। तो आपने देखा सात पॉइंट दो पाँच सेंटीमीटर। इतना आसान क्वेश्चन है। अब ये वाली सारी चीजें मतलब डी आई के सारे क्वेश्चन आप लोग खुद से करेंगे, ठीक है, क्योंकि D I के मोस्टली मैंने ही आपको सारे सॉल्व कराए हैं, आपने एक बार भी नहीं किए, ठीक है। तो इसकी प्रैक्टिस आप लोग खुद से करेंगे और करनी ही है आपको प्रैक्टिस। आंसर अगर हो सके तो मेंशन कर देना, बाकी वरना कोई चाहे तो अपना आंसर गूगल पे मैच भी कर सकता है, ठीक है। और मुझसे पूछना चाहे मुझे बता देना, मैं कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दूंगा, ठीक है। तो आपको ये खुद से प्रैक्टिस करना है डी I, जो कि दो हज़ार बीस सी पी ओ में सारे क्वेश्चन मैंने कराए हैं, छः शिफ्ट मैंने कराई हैं। दो हज़ार उन्नीस के सी पी ओ में भी सेम क्वेश्चन है, मतलब बीस में भी सेम क्वेश्चंस थे यही, उन्नीस में भी सेम क्वेश्चन है। उन्नीस की मैं तीन शिफ्ट, मतलब टोटल नौ शिफ्ट में आपको ये सभी क्वेश्चन सिमिलर क्वेश्चन करा चुका हूँ, नौ के नौ। तो आप लोग इसकी खुद की प्रैक्टिस करेंगे और आप मुझे इसका आंसर भी देंगे, ठीक है। और आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना फ्रेंड रिलेटिव नॉन जो भी तैयारी कर रहा हो। और अगर मेरा हुआ तो मैं अभी आपको एक और वीडियो बना के डाल दूंगा नौ साढ़े नौ दस बजे तक। कमेंट कर देना, अपने प्रीशियस रिव्यूज फॉलो कर लेना। And thanks for watching this video. आप लोग खुश रहें, तैयारी करते रहें। Thank you.